Masha's Tales.
ओह, काश कि मैं बेर से मिलने उसके घर जा सकती। मैं किसी दिन तुम्हें भी अपने साथ ले जाऊंगी, पर अभी के लिए मैं तुम्हें मेहमानों के बारे में एक डरावनी कहानी सुनाती हूँ। एक वक्त की बात है, एक लड़की हुआ करती थी और उसका नाम था red riding hood.
Red Riding Hood.
वो कभी-कभी राइडिंग हुड पहना करती थी, पर अब वो बस एक रेड हैट पहनती थी, सर्दियों में और गर्मियों में भी। एक दिन उसकी मम्मी ने उसे मजेदार नाश्ते के साथ उसकी बीमार दादी से मिलने भेजा। तो उस लड़की ने नाश्ते से भरी टोकरी उठाई और अपने रास्ते निकल पड़ी। वो जंगल के रास्ते से जा रही थी और टोकरी वाले नाश्ते की खुशबू इतनी अच्छी थी कि लड़की ने खुद से कहा, मैं कहीं बैठकर बस थोड़ा सा नाश्ता खा लेती हूँ। तभी कोई तो लुढ़कता हुआ उसके पास से गुजरा और बूम, सामने वाले पेड़ से टकरा गया। सोचो तो वो कौन था? वो था जिंजर ब्रेड हेड। वो वहीं बैठे अपना सिर हिला रहा था। वैसे वो पूरा ही हिल रहा था क्योंकि उसके पास सिर्फ सिर था, ना पैर थे ना हाथ। रेड राइडिंग हुड ने उसे उठाया और जिंजर ब्रेड ने उसे एक इंसान की तरह ही कहा, प्लीज मुझे मत खाना नन्ही बच्ची, और मैं तुम्हारे लिए एक गाना गाऊंगा। भला कोई तुम्हें क्यों खाना चाहेगा? तुम जंगल के गंदे रास्तों पर लुढ़क रहे थे। मैं तुम्हें अपनी दादी के पास ले चलती हूँ, शायद तुम उनके कुछ काम आ सको। रेड राइडिंग हुड ने जिंजर ब्रेड हेड पर से धूल हटाई और उसे टोकरी में रख दिया। बिग बैड वुल्फ जो पास की झाड़ियों में छिपा था, उसने सब सुन लिया। उसने सभी को खा जाने का फैसला किया, लड़की, दादी और गंदे से जिंजी को भी। दादी अपने घर पर आराम कर रही थी। उन्हें बड़ा ताज्जुब हुआ जब किसी ने दरवाजा खटखटाया। कौन है? दादी ने पूछा। मैं आपकी पोती रेड राइडिंग हुड आपसे मिलने आई हूँ, बिग बैड वुल्फ ने गुर्राते हुए कहा। ओह, लगता है मेरी बेचारी पोती भी बीमार है। उसकी आवाज तो बड़ी ही मीठी थी, पर अब लगता है जैसे उसका गला बैठ गया है। दादी को ऐसा ख्याल आया और फिर उन्होंने कहा, दरवाजे के पास लगी रस्सी को खींचो मेरी बच्ची और दरवाजा खुल जाएगा। वुल्फ ने ठीक ऐसा ही किया, दरवाजा खुल गया और उसके बाद जो हुआ वो बहुत भयानक था। बिग बैड वुल्फ दादी को झट से निगल गया और उसने उनका चश्मा और टोपी बाहर निकाल दी। बिग बैड वुल्फ मन ही मन खुश हुआ और फिर रेड राइडिंग हुड का इंतजार करने लगा। उसने बीमार दादी होने का नाटक किया, उनकी जगह पर लेट गया, खुद पर उनका कंबल डाल दिया, उनकी टोपी और चश्मा पहन लिया और फिर उसे किसी के दरवाजा खटखटाने की आवाज आई। कौन है? बिग बैड वुल्फ ने पूछा। मैं आपकी पोती रेड राइडिंग हुड हूँ, आपसे मिलने आई हूँ। दरवाजे के पास लगी रस्सी खींचो और दरवाजा खुल जाएगा, बिग बैड वुल्फ दादी ने कहा।
बच्ची अंदर आ गई और उसने जिंजर ब्रेड हेड वाली टोकरी को फर्श पर रख दिया। जब उसने अपनी दादी को देखा तो उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। वो बेचारी बहुत ही बीमार लग रही थी। उनका चेहरा काला पड़ गया था और बालों से भर गया था। रेड राइडिंग हुड पास पड़ी छोटी कुर्सी पर बैठ गई और कहा, प्यारी दादी, आपको क्या हुआ है? आपके हाथ कितने बड़े हैं। तुम्हें अच्छी तरह गले लगाने के लिए मेरी प्यारी बच्ची। फिर बिग बैड वुल्फ दांत दिखाकर मुस्कुराया। प्यारी दादी, आपके दांत कितने बड़े हैं। तुम्हें अच्छी तरह खाने के लिए, बिग बैड वुल्फ गुर्राया और रेड राइडिंग हुड को निगल गया। ये देखकर जिंजर ब्रेड हेड डर गया और उसकी चीख निकल पड़ी। उसने टोकरी के बाहर छलांग लगाई और बिग बैड वुल्फ ने उसे एक बॉल की तरह पकड़ लिया और उसे भी निगल गया। बिग बैड वुल्फ बेड पर दर्द के मारे रो रहा था। उसने कुछ ज्यादा ही खा लिया था, तभी तो उसके पेट में बहुत दर्द हो रहा था। उसका पेट एक गुब्बारे की तरह फूल गया था। वो एक बड़े गोले जैसा बन गया था और बूम, वो फट गया। सब बाहर आ गए, दादी, बच्ची और जिंजी भी। दादी और पोती खुशी के मारे नाचने लगे और जिंजर ब्रेड हेड जल्दी से खिड़की के पास गया और उससे बाहर कूदकर वहां से भाग गया। वो जंगल के रास्ते से लुढ़कते हुए जा रहा था और उसे मिली sly fox. Ginger bread head ने उसे अपना गाना सुनाया, पर फॉक्स ने उससे कहा, मैं बहुत ही बूढ़ी हूँ, मुझे कम सुनाई देता है। अगर तुम आकर मेरी नाक पर बैठ जाओ तो मैं तुम्हें अच्छे से सुन पाऊंगी। Ginger bread head sly fox की नाक पर बैठकर गाने लगा। फॉक्स ने अपना मुंह खोला और बूम, वो उसे खा गई। वो उस जिंजर ब्रेड हेड के लिए एक सबक था। वो एक बार पहले खाया जा चुका था, है ना? तो फिर उसे किसी अनजान फॉक्स की नाक पर बैठने की क्या जरूरत थी? रेड राइडिंग हुड ने भी एक सबक सीखा था। हमें जंगल में मिलने वाले अजनबियों को नहीं बताना चाहिए हम कहाँ जा रहे हैं। पर जरूरी सबक ये है कि हमें अपने रिश्तेदारों से मिलने जाते रहना चाहिए। अगर आप एक वुल्फ देखें तो समझ जाना कि वो आपकी दादी नहीं है।
Masha's Tales.
तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? ओह हाँ, मुझे तुम्हारी आंखों में सब दिख रहा है। मुझे जज कर रहे हो जैसे किताब को उसके कवर से करते हैं। पर एक अगली डकलिंग के अंदर भी एक खूबसूरत दिल हो सकता है। और अब मैं तुम्हें इस बारे में एक कहानी सुनाती हूँ।
Cinderella.
एक वक्त की बात है, यहाँ से दूर दूर के एक देश में एक लड़की रहा करती थी। उसे महल में होने वाली पार्टी में जाने का बहुत मन था।
पर प्रॉब्लम ये थी कि उसे अपने लिए कभी वक्त मिलता ही नहीं था। वो इसलिए क्योंकि उसकी बुरी सौतेली माँ उससे घर का सारा काम करवाती थी। बिना खेले सिर्फ काम करते रहना अच्छा नहीं होता और उसे तो काम के अलावा और कुछ करना ही नहीं होता था। सिंड्रेला सबके कपड़े धोती, सभी के गंदे बर्तन साफ करती और हर दिन वो फायरप्लेस साफ करती, वहाँ जमी राख को बाहर निकालकर। और वैसे भी सिंड्रेला का मतलब ही ये होता है, नन्ही राख। दूसरी तरफ देश के राजा ने अपने महल में एक और पार्टी रखने का फैसला किया। वो भी कोई मामूली पार्टी नहीं। उन्होंने सबको इनवाइट किया। उन्होंने कहा उस पार्टी में होगी कुकीज, कैंडीज और आइसक्रीम की एक शानदार दावत और रात भर उसमें नाच गाना चलेगा। सिंड्रेला बहुत खुश हो गई, पर फिर वो बहुत दुखी हो गई, इसलिए क्योंकि उसके पास तो सिर्फ एक ही ड्रेस थी और वो भी बहुत ही गंदी। तो उसके पास शाही महल की पार्टी में पहनने के लिए कोई ड्रेस नहीं थी। और फिर अचानक एक अच्छी परी उसके सामने आई और बोली, मैं हूँ तुम्हारी गॉड मदर और मैं तुम्हारी मदद करूंगी। मैं तुम्हारे इस घर की फटी पुरानी ड्रेस को एक सुंदर पार्टी गाउन में बदल रही हूँ, ऐसा जिस पर से किसी की नजर ना हटे। पर तुम्हें एक बात याद रखनी होगी, जैसे ही महल की बड़ी घड़ी में बारह बजेंगे तुम्हें फौरन वहां से निकलना होगा, क्योंकि तुम्हारा सुंदर पार्टी गाउन फिर से एक घर वाली ड्रेस में बदल जाएगा। सिंड्रेला फ्राइंग पैन में अपनी परछाई देखकर बहुत ही खुश हो रही थी। तभी आ गई उसकी बुरी सौतेली माँ। तुम ऐसे तैयार होकर कहाँ जाने की सोच रही हो? घर में इतने सारे अखरोट पड़े हैं, उन्हें कौन तोड़ेगा? चलो काम करना शुरू करो। सिंड्रेला ये सुनकर बहुत ही दुखी हो गई। इतने सारे अखरोट तोड़ने थे उसे। ऐसा करते हुए तो सारे दांत टूटकर खराब हो सकते हैं। अगर दांत ही ना हो तो वो पार्टी में स्माइल कैसे करती? तभी अच्छी परी वापस आई और उसने सिंड्रेला को लकड़े के पिनोकियो जैसे दिखने वाला एक साथी दिया। उसकी नाक इतनी लंबी थी और उसका मुंह इतना चौड़ा था और दांत एक हिप्पोपोटामस जितने बड़े। ये अजीब दिखने वाला बंदा कौन है? सिंड्रेला ने पूछा। ये कोई अजीब बंदा नहीं है, ये तो है नटक्रैकर, अच्छी परी ने जवाब दिया। देखो वो कितनी अच्छी तरह अखरोट तोड़ सकता है, टक टक, और लो काम हो गया। फिर सिंड्रेला ने जल्दी जल्दी सारे अखरोट तोड़ दिए और उसे नटक्रैकर इतना अच्छा लगा कि उसने उसे अपने साथ पार्टी में ले जाने का फैसला किया। सिंड्रेला महल की ओर जा रही थी कि अचानक उसने राजा जी को देखा। ओ राजा जी, सिंड्रेला ने कहा, आखिर आप इतने दुखी क्यों हैं? राजा जी ने उसे देखा और फिर कहा, बात ही कुछ दुखी होने वाली है। मैंने महल में एक पार्टी रखी थी, पर तभी वहाँ चूहे आ गए और उन्होंने मुझे बाहर निकाल दिया। तभी नटक्रैकर खड़ा हुआ और उसने इंसानी आवाज में कहा, आप रोइए नहीं राजा जी, मैं इसमें आपकी मदद करूंगा। वो अपने नाक की बांसुरी बनाकर उससे एक अच्छी सी धुन बजाने लगा और वो धुन इतनी अच्छी थी कि राजा जी उस पर मजे से नाचने लगे। जैसे ही चूहों ने बांसुरी की धुन सुनी, वो सब उस धुन के जैसे गुलाम से बन गए और मौका देखकर राजा जी ने झाड़ू उठाया और उन्हें महल के बाहर निकाल दिया। सब बहुत खुश हो गए और सिंड्रेला ने नटक्रैकर को खुशी के मारे एक अच्छी सी झप्पी दे दी। अचानक हर तरफ अजीब सी चमक फैल गई और वो नटक्रैकर एक प्यारे राजकुमार में बदलने लगा। और जब वो पूरी तरह बदल गया तब उसने कहा, अब तक मुझ पर जादू का असर था और अब मेरी प्यारी सिंड्रेला, मैं इतना खुश हूँ कि तुम्हें देना चाहता हूँ अपना हाथ, अपना दिल और साथ ही ये कांच के जूते भी। उसी वक्त महल की बड़ी घड़ी में बारह बजने की आवाज आई। सिंड्रेला को लगा कि अगर राजकुमार ने उसे उसकी पुरानी ड्रेस में देख लिया तो वो उसे चाहना बंद कर देगा। पर राजकुमार को इस बात की कोई परवाह नहीं थी, क्योंकि सिंड्रेला के लिए उसकी चाहत सच्ची थी। और मैं यही बात तुमसे कहती रहती हूँ, बाहर से कोई भले कितना ही खराब क्यों ना दिखता हो, हमें उनके अंदर की अच्छाई को देखकर उससे लगाव हो जाता है।
Masha's Tales.
अरे नहीं मेरे प्यारे नन्हे दोस्तों, मैं तुम्हारे साथ नहीं खेल सकती। मैं सब्जियों के बगीचे को कीड़ों से बचा रही हूँ। ठीक है, जाने दो, मैं नहीं चाहती तुम बोर हो जाओ। तो चलो मैं तुम्हें एक कहानी सुना देती हूँ।
Jack and the Beanstalk.
एक गांव में एक गरीब आंटी रहती थी और उनका एक बेटा था जिसका नाम था जैक। वो आंटी और उनका बेटा पूरा दिन अपने सब्जियों के बगीचे में काम करते रहते। जो भी उस बगीचे में उगता था वो दोनों बस वही खा लेते। फिर वक्त आया जैक की शादी करने का। गांव में इतनी लड़कियां थीं जितनी बगीचे में गाजर होती हैं, पर उनमें से किसी ने भी जैक को पसंद नहीं किया। उनके इनकार करने की भी वजह थी। भला कौन लड़की अपने लिए ऐसा दूल्हा चाहती? उसकी पैंट पर जगह जगह चिथड़े लगे थे, उसके जूतों में बड़े बड़े छेद थे और उसकी टोपी एक पापड़ जितनी चपटी थी। कोई उससे शादी नहीं करना चाहती थी, बेचारे के साथ घूमने भी नहीं जाती थी। आंटी को पता था कि उसे अच्छे कपड़ों की जरूरत है, पर पैसे ही नहीं थे, तो वो इस बारे में सोचने लगी। वो काफी देर तक सोचती रही और फिर उन्होंने कहा, जैक, मेरे प्यारे बच्चे, अगर तुम्हें शादी करनी है तो तुम्हें अच्छा दिखना होगा। मैंने इस बारे में बहुत सोचा और हमारे पास अपनी गाय बेचने के अलावा अब और कोई चारा नहीं है। उन पैसों से तुम अपने लिए एक नया सूट खरीद पाओगे। इसलिए जैक ने गाय के गले में रस्सी बांधी और वो बाजार की ओर चल पड़ा। पर रास्ता बहुत ही लंबा और थकाने वाला था। जब वो बाजार के आधे रास्ते पहुंचा तो वो एक पेड़ के नीचे आराम करने के लिए लेट गया। वो अभी बस सोया ही था कि तभी उसे लगा कि कोई उसे जगा रहा है। उसने अपनी आंखें खोली और उसके सामने थे एक बूढ़े अंकल। जैक को बड़ा ताज्जुब हुआ। तभी बूढ़े अंकल ने उससे कहा, मेरे बच्चे, मुझे तुम्हारी ये गाय खरीदनी है और तुम्हारी गाय के बदले में मैं तुम्हें दूंगा एक मटर का दाना। सच बात तो ये थी कि जैक अपनी गाय को बेचने के लिए मीलों चलकर बाजार तक जाना ही नहीं चाहता था। इसलिए बिना वक्त गवाए जैक इस सौदे के लिए मान गया। तो सौदा पक्का हो गया। बूढ़े अंकल को मिल गई गाय, जैक को मिला मटर का दाना और खुद से खुश होते हुए वो घर की ओर चल दिया। जब आंटी ने अपने बेटे को बिना गाय और बिना सूट के देखा तो वो बहुत डर गई। उन्हें लगा कि उसे रास्ते में लुटेरे ने लूट लिया था। पर जैक ने उनसे कहा, आप फिक्र मत कीजिए मम्मी, जरा ध्यान से देखिए, मुझे हमारी बूढ़ी गाय के बदले में क्या मिला। एक बिल्कुल ही नया मटर का दाना, और मैंने इतना हरा मटर पहली बार देखा है। आंटी ने उसकी ओर गुस्से से देखा और कहा, ओह, तुम कितने ज्यादा नादान हो मेरे बच्चे। फिर उन्होंने वो मटर लिया और उसे खिड़की के बाहर फेंक दिया। जैक को बड़ा अजीब लगा था, वो इतनी नाराज क्यों हो गई? उसने उबासी ली और झट से सो गया। जब सुबह सवेरे जैक ने अपनी खिड़की से बाहर झांका तो उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। रातों रात वो मटर का दाना एक बहुत ही बड़े मटर के पेड़ में बदल गया था। वो मटर का पेड़ इतना बड़ा और ऊंचा था कि उसका ऊपरी हिस्सा ऊपर आसमान में बादलों के अंदर चला गया था। जैक को बादलों में एक गाने की आवाज सुनाई दे रही थी। वो ये जानना चाहता था कि भला इतनी ऊपर कौन है जो गाना गा रहा है, इसलिए उसने मटर के पेड़ पर चढ़ना शुरू किया। वो पहली बार गिरा, दूसरी बार भी गिरा। क्या उसे फिर से कोशिश करनी चाहिए? क्या फायदा होगा? हे सुनो, ऊपर वाले, जैक ने चिल्लाकर कहा, क्या तुम मुझे इस पेड़ पर चढ़ने का तरीका बता सकते हो? पता नहीं क्यों मैं मैं बार बार गिर रहा हूँ। कुछ देर तक कोई जवाब नहीं आया और फिर ऊपर से उसके लिए एक बड़ी ही अजीब दिखने वाली रस्सी डाली गई। जैक उसके करीब गया और उसने देखा कि वो रस्सी एक लड़की की चोटी जैसी थी। जैक इतना खुश हुआ कि उसने चोटी को जोर से खींचा और एक खूबसूरत राजकुमारी ऊपर से नीचे ठीक उसके पास आ गिरी।
जैक सही था, वो रस्सी उसकी चोटी ही थी। राजकुमारी ने अपना ताज ठीक किया, फिर बाव करके जैक से कहा, मुझे काफी सारी चोटें आई हैं क्योंकि मुझे उन मटर के दानों पर सोना पड़ा था। Thank you मेरे भले दोस्त, मुझे इस पेड़ से नीचे उतारने के लिए। मैं तुम्हारी एहसानमंद हूँ, तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। और फिर क्या था, हो गई जैक की शादी। वो राजा बन गया और उसे आधा राज्य भी मिला। यही तो मैं कहना चाह रही थी। हो सकता है मैं भी अपने सब्जी के बगीचे में कुछ इंटरेस्टिंग उगा दूं, जैक की तरह। पर मुझे देखना होगा कि मेरे प्यारे बगीचे में कोई कीड़ा ना घुस जाए। तो अब मैं आपसे विदा लेती हूँ, मुझे जाकर पहरा देना है।
Masha's Tales.
मैं खुद को आईने में निहार रही हूँ। वाह, मैं कितनी सुंदर हूँ। पर सब इतने लकी नहीं होते। सिर्फ बाहर से सुंदर होना बेकार है, मतलब हमारा अंदर से सुंदर होना ज्यादा जरूरी है। जो कहानी मैं सुनाने वाली हूँ वो इसी बारे में है। एक वक्त की बात है, यहाँ से बहुत बहुत दूर
Frog Princess.
था एक महल, और उस महल में रहते थे एक राजा, और उस राजा के थे तीन बेटे। राजा और उनके बेटे साथ मिलकर कई खेल खेलते थे, जैसे पकड़म पकड़ाई और लुका छुपी। फिर उनके बेटे बड़े हो गए और खेलों से बोर हो गए, इसलिए उन्होंने शादी करने का फैसला किया। राजा सोच में पड़ गए कि आखिर वो अपने तीनों बेटों के लिए तीन दुल्हनें कैसे ढूंढेंगे। फिर उन्हें एक आइडिया आया, तो राजा अपने बेटों को एक खुले मैदान में ले गए और उन तीनों को एक एक तीर कमान दे दिया। तीर चलाओ, उन्होंने उनसे कहा। तीनों बेटे अपने पिता की बात का मान रखना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने अलग अलग दिशाओं में तीर चला दिए। और फिर राजा ने उनसे कहा, अपने तीर के पीछे जाओ और ध्यान से सुनो, जहाँ भी तुम्हारा तीर गिरेगा वहाँ तुम्हें गढ़ा हुआ खजाना मिलेगा। मेरा मतलब गढ़ा हुआ खजाना नहीं, एक शर्माती दुल्हन मिलेगी। दोनों बड़े भाइयों को दो मामूली दुल्हनें मिली, पर जब सबसे छोटे भाई, जिसका नाम था राजकुमार आइवन, ने तीर मारा था तो वो बस उड़ता गया उड़ता गया और एक बनी के पास आ गिरा। बनी बहुत डर गया और भागने लगा और एक चिकन पर जा गिरा। वो चिकन इस बात से इतना घबराए कि उसने डर के मारे एक अंडा दे दिया, और वो कोई मामूली अंडा नहीं था, वो एक सोने का अंडा था। वो अंडा लुढ़कने लगा और लुढ़कते हुए माउस की पूंछ पर जा बैठा। माउस ने भागने की कोशिश की, उसने पूंछ जोर से खींची और वो अंडा उछल कर गिरा और टूट गया। और पता है उस अंडे में क्या था? एक फ्रॉग। राजकुमार आइवन ने फ्रॉग को देखा और उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। नामुमकिन, एक आदमी की शादी फ्रॉग से कैसे हो सकती है? राजकुमार रोने लगा।
पर फ्रॉग ने उससे कहा, रोना बंद करो मेरे प्यारे राजकुमार, मैं तुम्हारे लिए एक और सोने का अंडा दूंगी। ओह नो, मेरा मतलब है, फ्रॉग ने उससे कहा, रोना बंद करो मेरे प्यारे राजकुमार, अगर तुम मुझसे शादी करोगे तो मैं एक अच्छी बीवी बनकर दिखाऊंगी। राजकुमार आइवन ने गहरी सांस ली। उसके पास और कोई चारा ही नहीं था। किस्मत से लड़ना बेकार था, इसीलिए वो फ्रॉग को घर ले आया और वो उसके महल में रहने लगी, एक पेट बनकर, जैसे कि कोई टर्टल या एक गिनी पिग। राजकुमार आइवन उसका अच्छे से ख्याल रखता था, उसके लिए मक्खियां पकड़ता था और फ्रॉग उसके लिए गाना गाती थी। Crow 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 crow. मुझे इस कहानी को छोटे में सुनाना होगा क्योंकि मेरे पास पूरा दिन नहीं है। तो राजा ने तीन शादियों की घोषणा कर दी। सबसे बड़े बेटे की शादी होगी एक रईस की बेटी से, बीच के बेटे की शादी होगी एक व्यापारी की बेटी से और सबसे छोटे बेटे की शादी होगी एक फ्रॉग से। राजा ने दुल्हनों को हुक्म दिया कि वो शादी की दावत के लिए तरह तरह के बढ़िया पकवान बनाए। राजकुमार आइवन बहुत दुखी हो गया, इसलिए फ्रॉग ने उससे पूछा, इतने दुखी क्यों हो मेरे राजकुमार? मेरा दुखी होना तो बनता है ना, क्योंकि जाहिर है तुम्हें खाना पकाना तो आता ही नहीं होगा, इसलिए मुझे ही सारे पकवान बनाने होंगे। पर फ्रॉग ने उससे कहा, दुखी मत हो मेरे राजकुमार, कल एक नया दिन होगा, तो प्लीज तुम आराम से सो जाओ और फिक्र मत करो, मैं कुछ ना कुछ सोच लूंगी। जब सुबह राजकुमार आइवन उठा तो उसने टेबल पर एक बड़ा सा केक देखा जिसके ऊपर चॉकलेट से बना हुआ दूल्हा और कैरमल से बनी हुई दुल्हन रखे थे। ये देखकर उसे इतनी खुशी हुई कि वो फ्रॉग को झप्पी देने आगे बढ़ा। पर फ्रॉग ने उसे कहा, ओ नहीं नहीं नहीं, मैं शादी से पहले तुम्हें झप्पी नहीं दूंगी। तुम ये केक ले जाओ और जल्दी से इसे महल में पहुंचाओ, मैं पीछे पीछे आ रही हूँ। सब पहले ही महल में आ चुके थे और जब उन्होंने वो केक देखा तो उन सब के मुंह में पानी आ गया। और फिर अचानक ही मानो जैसे जमीन हिलने लगी। सब डर गए और राजकुमार आइवन की ओर देखने लगे। राजकुमार खुद भी डरा हुआ था और उसने खिड़की से बाहर देखा और कहा, ओह, ये तो बस मेरी फ्रॉग अपनी कद्दू की गाड़ी में बैठकर यहाँ आ रही है। फिर सब शांत हो गया और फिर दुल्हा दुल्हन को एक दूसरे को गले लगाने के लिए कहा गया। शादियों में ऐसा ही तो करते हैं, गले लगते हैं और केक खाते हैं। तो फिर राजकुमार आइवन ने अपनी फ्रॉक को गले लगाया और वो एक इतनी सुंदर राजकुमारी में बदल गई कि उसे देखकर सबके मुंह खुले के खुले रह गए। और इससे हमने क्या सीखा? हमने सीखा कि हमें अपने घर के पेट्स का अच्छा ख्याल रखना चाहिए, उनका बहुत अच्छे से ध्यान रखो, फिर आपका पेट हमेशा ही खुश रहेगा और हो सकता है इससे शुरुआत हो जाए एक बहुत ही खूबसूरत दोस्ती की।
Masha's Tales.
आज मैं तुम्हें एक कहानी नहीं सुनाऊंगी, बल्कि मैं कुछ बेहतर करूंगी, उसे पेंट करूंगी। बहुत पहले की बात है, एक बंदा था जिसके हाथ और पैर थे और गोल शरीर था। कुछ अजीब नहीं था सिवाय दाढ़ी के। अजीब बात है कि मुझे नहीं पता मैंने मेरी दाढ़ी को ब्लू पेंट क्यों किया। मतलब मेरी दाढ़ी को नहीं, इस आदमी की दाढ़ी को।
Bluebeard.
एक सुबह ब्लू बियर्ड नाम का एक आदमी जंगल में चले जा रहा था। वो एक गाना गा रहा था जो उसने कुछ ही मिनट पहले लिखा था। टरा टरा टरारा टरम टरम टम टम। हम्म, ब्लू बियर्ड ने सोचा, सच में टाइम हो गया है, टाइम है मेरे कुछ खाने का। और फिर ब्लू बियर्ड आगे चलने लगा, ये सोचते हुए कि उसने सुबह नाश्ता किया था और दोपहर के खाने को अभी वक्त था। अचानक ब्लू बियर्ड जंगल में एक खुली जगह पर आ पहुंचा। उस खुली जगह पर था एक घर। मैं तुम्हें वो घर बनाकर दिखाती हूँ। घरों के चारों ओर सनफ्लावर्स उगे थे और खिड़कियों पर गाजर की ड्राइंग की गई थी। अगर मैं सही समझ रहा हूँ, ब्लू बियर्ड ने सोचा, तो इन गाजर का मतलब है कि ये घर एक रैबिट का है। और रैबिट एक बहुत ही अच्छा होस्ट होता है और एक अच्छे होस्ट को खाने पर मेहमान बुलाना अच्छा लगता है। ब्लू बियर्ड बिना वक्त गवाए दरवाजे के पास गया और उसने दरवाजा खटखटाया। हे हे, नॉक नॉक, कोई घर पर है? नॉक नॉक, चलो दरवाजा खोलो। किसी ने जवाब नहीं दिया, शायद वो सब सो रहे हो। ब्लू बियर्ड ने फिर से दरवाजा खटखटाया और फिर से। ब्लू बियर्ड ने दरवाजे को अपनी मुट्ठी से खटखटाया। उसने अपने पैरों से लात मारी। आखिरकार किसी ने खिड़की खोल दी। खिड़की पर आई एक बड़ी प्यारी लड़की जिसकी आंखें आसमान जितनी नीली थीं। और किसी वजह से मैंने उसके बाल भी नीले रंग के ही बनाए, पता नहीं ऐसा क्यों किया। मेरे दरवाजे पर खटखटाना बंद करो, लड़की ने कहा। अंदर आ जाओ और थोड़ा कोको पी लो। ब्लू बियर्ड खाने को देखकर इतना खुश हुआ कि वो अंदर भागा और उसने खाना शुरू किया। नीले बालों वाली लड़की को ये देखकर बड़ा ताज्जुब हुआ। ये कैसे मुमकिन है, उसने सोचा, एक झटके में एक पूरा केक खा जाना और बिना चबाए ही उसे निगल जाना, या अपनी उंगलियां जैम से भरे कटोरे में डालना और फिर जैसे कि इतना काफी नहीं था, अपनी उंगलियों को एक एक करके चाटना। एव, तुम तो बहुत ही गंदे हो, लड़की ने कहा।
ब्लू बियर्ड ने कहा। और फिर केक का एक और टुकड़ा उठाने के चक्कर में उसने कोको से भरा कप उल्टा कर दिया और फिर सफेद टेबल क्लॉथ पर एक ब्राउन दाग पड़ने लगा जो एक घोड़े जैसा बन गया। फिर ब्लू बियर्ड ने अपनी उंगली से उस घोड़े की एक प्यारी सी पूंछ बना दी। नीले बालों वाली लड़की को उसका इस तरह का बर्ताव बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा और उसने उसे रोते हुए कहा, तुम एक बुरे बच्चे जैसा बर्ताव करते हो, अब तुम्हें इसकी सजा मिलकर रहेगी। अब मुझे तुम्हें अंधेरे तहखाने में बंद करना होगा। उस लड़की के बड़े से घर में बहुत सारे कमरे थे और आप किसी भी कमरे में जा सकते थे सिवाय अंधेरे तहखाने के। मैं बहुत बड़ी मुसीबत में हूँ, ब्लू बियर्ड ने अंधेरे तहखाने में बैठे बैठे सोचा। लगता है मुझे हमेशा के लिए यही रहना पड़ेगा, वो भी भूखा प्यासा। उसने खाना ढूंढते हुए अपने आसपास देखा और अचानक उसे एक स्टोव दिखा जिसमें आग जल रही थी और आग के ऊपर लटका था एक बर्तन जिसमें कुछ मजेदार पक रहा था। ब्लू बियर्ड ने उसका ढक्कन उठाने की कोशिश की, पर जैसा कि तुमने देखा, वो स्टोव, वो आग और वो बर्तन बस एक पुराने कैनवस पर पेंट किए गए थे और वो पुराना कैनवस एक खुफिया दरवाजे पर लगा हुआ था। फिर ब्लू बियर्ड ने दरवाजे का हैंडल खींचने का फैसला किया। दरवाजा खुल गया और ब्लू बियर्ड ने देखा कि ये कमरा मजेदार खाने से भरा पड़ा है। उसे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं हुआ। फिर ब्लू बियर्ड मजे से सैंडविच खाने लगा जिसमें था पीनट बटर और जैम और शहद। और ब्लू बियर्ड को खाते खाते ख्याल आया, अगर वो तस्वीर ना होती तो मैं अपनी बेचारी दाढ़ी खो देता। नहीं, मेरा मतलब अपना बेचारा सिर। मैं यही तो कहना चाहती हूँ, जब आपको लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया, तब एक असली मास्टरपीस आपके मन में उम्मीद जगा सकता है।